नमस्कार दोस्तों दोस्तों हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे नुस्खे के बारे में बताऊंगा, एक ऐसी दवा के बारे में बताऊंगा जो आपके शरीर की कार्डियोवास्कुलर डिजीज के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण दवा की तरह काम करती है। और यदि मैं बात करूं एलोपैथी के अंदर भी बहुत सारी ऐसी दवाइयां हैं जो इसी नुस्खे के बेस पर बनाई जाती हैं और ये नुस्खा ना सिर्फ आपके कार्डियोवास्कुलर डिजीज के ऊपर काम करेगा बल्कि इसके अलावा भी आपके शरीर की ओवरऑल हेल्थ के लिए काम करेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस नुस्खे की बात कर रहे हैं उस नुस्खे को बनाने की जो पहली मुख्य सामग्री है दोस्तों वह है अर्जुन की छाल। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अर्जुन की छाल क्या होती है, आपको इसका प्रयोग करना कैसे है, इसको कितनी मात्रा में आपको लेना चाहिए, किन किन बीमारियों में ये आपको फायदा करेगी और किन लोगों को अर्जुन की छाल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। दोस्तों यदि हमारी कार्डियोवास्कुलर हेल्थ की बात की जाए तो उसके लिए जो सबसे पहली दवा या जो सबसे पहला नुस्खा हमारे मन में, हमारे दिमाग में आता है वो आता है अर्जुन की छाल के बेस पर। और आपने अर्जुन की छाल के बहुत सारे फायदे ऑलरेडी सुने होंगे। दोस्तों जो इसका पेड़ होता है वो नीम या बरगद की तरह इतना ही बड़ा होता है। अगर मैं बात करूं जो इस पेड़ की छाल होती है हम उसका ही नुस्खे के लिए प्रयोग करते हैं और वो ही है मेन औषधि जिसका आपने भी प्रयोग करना है। दोस्तों अर्जुन की छाल जैसे जो दिल की बीमारियां होती हैं, दिल से जुड़ी हमारी कोई भी बीमारी होगी, जैसे कोलेस्ट्रॉल से जुड़ी बीमारियां हो गई, ब्लड प्रेशर से जुड़ी बीमारियां हो गई या दिल की कोई भी बीमारी हो गई, इन सब में अर्जुन की छाल बहुत अधिक फायदेमंद है और एलोपैथी में इसके बेस पर बहुत सारी दवाइयां बनाई जाती हैं। अर्जुन की छाल का प्रयोग दिल की बीमारियों के लिए हजारों सालों से आयुर्वेद में होता आया है, लेकिन पहले ये लोग ये बोलते थे कि इसका कोई भी साइंटिफिक प्रमाण नहीं है। लेकिन यदि मैं आज की डेट में बात करूं तो इसके ऊपर दो शोध ऑलरेडी हो चुके हैं जो ये बात साबित करते हैं कि अर्जुन की छाल दिल की बीमारियों के लिए बहुत कारगर दवा है। दोस्तों इसके अंदर जो पहला शोध हुआ वो हुआ चूहों के ऊपर। चूहों को अर्जुन की छाल का पाउडर दिया गया, उससे हुआ क्या कि उनकी हेल्थ में जब उनको बाद में चेक किया गया तो उसमें एलडीएल कोलेस्ट्रॉल की मात्रा, टोटल कोलेस्ट्रॉल की मात्रा और बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम पाई गई। यानी इससे ये साबित हुआ। उसके बाद भी कुछ लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि ये तो चूहों के ऊपर हुआ है, हम कैसे विश्वास करें कि मनुष्य पर भी सेम असर होगा। उसके बाद इसका एक शोध हुआ मानव के ऊपर और उसमें 100 व्यक्तियों को शामिल किया गया। उन 100 लोगों को हर रोज 3 ग्राम अर्जुन की छाल का पाउडर दिया गया और उसका रिजल्ट ये हुआ कि उन सब लोगों में जो बीपी की समस्या है, जो ऊपर वाला बीपी होता है, वो नॉर्मल पाया गया। उनके एलडीएल कोलेस्ट्रॉल की मात्रा सही हो गई, उनका जो हाई कोलेस्ट्रॉल था वो भी डाउन हुआ और बैड कोलेस्ट्रॉल उनका कम हो गया, ट्राइग्लिसराइड भी उनका कम हुआ। तो इनसे ये साबित हो गया। तो दोस्तों आप भी कोई भी दिल से जुड़ी बीमारी हो, चाहे कोलेस्ट्रॉल को हो सही करना हो, ब्लड प्रेशर की समस्या हो या दिल के हार्ट ब्लॉकेज, हार्ट अटैक जैसी कोई समस्या हो, आप उसमें दिल के इन बीमारियों के लिए अर्जुन की छाल का प्रयोग कर सकते हैं। वो हम आगे बताएंगे कि अर्जुन की छाल को लेने के क्या-क्या तरीके हैं। दूसरी अगर मैं बात करूं, अर्जुन की छाल में जो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं वो बहुत भरपूर मात्रा में होते हैं। और दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक जरूरी होते हैं, क्योंकि ये एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल से लड़ते हैं। और ये फ्री रेडिकल्स, अब आपके मन में सवाल आएगा कि ये फ्री रेडिकल्स क्या हैं। दोस्तों फ्री रेडिकल्स वो मॉलिक्यूल होते हैं जिनके कारण हमारे शरीर में क्रोनिक बीमारियां पैदा होती हैं। यानी हमारे शरीर में जो भी क्रोनिक बीमारियां पैदा होती हैं, जैसे डायबिटीज़, आर्थराइटिस या कोई भी अन्य गंभीर रोग, कैंसर, इन सब का जो कारण होता है वो फ्री रेडिकल्स होते हैं। और जो एंटीऑक्सीडेंट होते हैं वो इन फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करने का काम करते हैं, जिससे हमारा शरीर बीमारियों से बचा रहता है। जो अगला फायदा अर्जुन की छाल का है दोस्तों, वो है आपके ब्लड शुगर लेवल को कम करने के लिए। दोस्तों अर्जुन की छाल में ऐसे गुण भी पाए जाते हैं जो आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं। ऐसा एक शोध चूहों के ऊपर हुआ और उसमें ये पाया गया कि अर्जुन की छाल का पाउडर उनको देने से उनका जो ब्लड शुगर लेवल है वो नॉर्मल आया, यानी ये फास्टिंग जो ब्लड शुगर होता है उसको मैनेज करने का काम करती है। लेकिन इसके ऊपर अभी तक कोई भी मनुष्यों के ऊपर कोई शोध नहीं हुआ है, तो हम प्रमाणित तौर पर नहीं कह सकते। अर्जुन की छाल का यह गुण है कि यह किडनी और हमारे लीवर की क्षमता को बढ़ा देती है, जिससे कि हमें ब्लड शुगर लेवल को मैनेज करने में सहायता मिलती है और जिससे हमारा ब्लड शुगर लेवल मैनेज होता है। इसके अलावा दोस्तों यदि आपको हाई बीपी की समस्या है, आप उसमें भी इसको ले सकते हैं, उसमें भी ये बहुत फायदा करती हैं। दूसरा, अर्जुन की छाल वात और पित्त को भी बैलेंस करने का काम करती है। दोस्तों हमारे शरीर में आप ये तो जानते होंगे कि वात और पित्त के कारण हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, जैसे घुटनों का दर्द, घुटनों में ग्रीस की कमी, ये सभी बीमारियां वात के कारण पैदा होती हैं और पित्त के कारण हमें कफ जैसी समस्याएं होती हैं और इन दोनों को बैलेंस करने का काम ये अर्जुन की छाल करती है। यदि आपको सीढ़ियां चढ़ने में परेशानी होती है तो आपको अर्जुन की छाल का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों यदि आपको Uric acid की समस्या है या जोड़ों के दर्द की समस्या है, तब भी आप अर्जुन की छाल का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इनमें भी अर्जुन की छाल बहुत अधिक फायदेमंद है।
यदि आप अपने मोटापे को कम करना चाहते हैं तब भी आप अर्जुन की छाल का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि अर्जुन की छाल में फैट को कम करने वाले गुण होते हैं। इसके साथ ही अर्जुन की छाल में हाइपोलिपिडेमिक गुण भी होते हैं जो कोलेस्ट्रॉल, लिपिड और फैट को कम करने का काम करते हैं। तो देखा दोस्तों, अर्जुन की छाल हमारे शरीर के लिए कितनी फायदेमंद है। यदि आप अर्जुन की छाल का प्रयोग करते हैं तो इससे आपके चेहरे पर भी ग्लो आता है, आपका चेहरा भी निखर जाता है। एलर्जी जैसी समस्याओं से भी ये आपको बचा कर रखती है। अब बात आती है कि आपको अर्जुन की छाल का प्रयोग करना कैसे चाहिए। दोस्तों, अर्जुन की छाल का प्रयोग आप चार तरीके से कर सकते हैं। पहला तरीका ये है कि आप अर्जुन की छाल का तीन से पाँच ग्राम पाउडर लें और एक गिलास पानी के साथ उसको सुबह खाली पेट पी जाएं। पहला तरीका। दूसरा तरीका ये है कि आप एक चम्मच पाउडर लें और सुबह खाली पेट हल्के गुनगुने पानी में उसको घोलकर उसको पी जाएं। तीसरा तरीका ये है कि आप एक चम्मच तीन से पाँच ग्राम अर्जुन की छाल का पाउडर लेकर उसको रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगो कर रख दें और सुबह खाली पेट उस पानी को उबालें और उसको गट-गट करके पी जाएं। चौथा जो तरीका है वो है अर्जुन की छाल का काढ़ा बनाना। आप काढ़े को भी दो तरीके से बना सकते हैं। पहला तरीका ये है कि आप अर्जुन की छाल का कोई टुकड़ा या पाउडर लेकर एक गिलास पानी में उसको रात भर के लिए भिगो कर रख दें और उसको सुबह उबाल लें जब तक वो आधा न रह जाए, और जब वह पानी आधा रह जाए तब आप उसको गट-गट करके पी जाएं सुबह खाली पेट। दूसरा तरीका, आप सुबह ही एक टुकड़ा लेकर अर्जुन की छाल का उसको आप एक गिलास पानी में उबालें और उसको पावर बढ़ाने के लिए आप उसमें एक चुटकी दालचीनी का प्रयोग करें, क्योंकि यदि आप इसमें दालचीनी का प्रयोग करेंगे तो उससे क्या है कि इस नुस्खे की पावर बहुत अधिक बढ़ जाएगी और जिससे ये आपके शरीर के लिए बहुत फायदेमंद तरीके से काम करेगा। और आप उस पानी को तब तक उबालें जब तक कि आपने एक गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर आधा न रह जाए, और जब वह पानी आधा रह जाए तब आप उसको छान कर उसका सेवन करें। इन चार तरीकों में से आप किसी भी तरीके से अर्जुन की छाल का प्रयोग कर सकते हैं, पर आप इस बात का ध्यान जरूर रखें कि उसके अंदर एक चुटकी दालचीनी के पाउडर का प्रयोग जरूर करें, इससे आपको और भी अधिक फायदा होगा। दोस्तों, ये तो हो गए अर्जुन की छाल के फायदे और आपको अर्जुन की छाल कैसे लेनी चाहिए। अब बात आती है कि किन लोगों को अर्जुन की छाल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जो भी लेडीज गर्भवती हैं उनको अर्जुन की छाल का प्रयोग नहीं करना चाहिए बिना अपने डॉक्टर की सलाह के। दूसरा, 12 साल से उम्र के कम बच्चों को भी अर्जुन की छाल का प्रयोग नहीं करना चाहिए। ये दो लोग छोड़कर बाकी हर कोई व्यक्ति अर्जुन की छाल का प्रयोग कर सकता है और ये कार्डियोवास्कुलर डिजीज के लिए तो बहुत अधिक एक चमत्कारी दवा की तरह काम करती है। तो दोस्तों, आप भी इस नुस्खे को आज से ही प्रयोग करना शुरू कर दें अर्जुन की छाल के और दालचीनी के, और अपने शरीर को निरोगी बना दें। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।